हर पूजा अर्चना के बाद भगवान से क्षमा जरूर मांगनी चाहिए, तभी आपकी पूजा पूर्ण होती है। सभी देवी देवताओं की पूजा में मंत्रों का जाप का विशेष रूप से विधान है। पूजा से जुड़ी हर प्रक्रिया में मंत्र है। अब जैसे प्रार्थना, स्नान करने का मंत्र, ध्यान करने का मंत्र, भोग लगाने का मंत्र, क्षमा याचना मंत्र भी है। तो पूजा करते समय जाने अनजाने हमसे कई तरह की भूल चूक हो जाती है। जब आप मंत्र पढ़ते हैं तो कुछ भूल चूक हो जाती है। तो पूजा से जुड़ी इन भूलों के लिए क्षमा याचना मंत्र बोला जाता है। और जब हम अपनी गलतियों के लिए भगवान से क्षमा मांगते हैं तभी पूजा हमारी संपूर्ण होती है। पूजा में क्षमा मांगने का अर्थ ये होता है कि हमारे दैनिक जीवन में हमसे जो भी ग, कोई गलती हो जाए, आप क्षमा जरूर मांगिए भगवान से। इससे क्या होता है ना, आपका अहंकार कम होता है, प्रेम बढ़ता है। और वो मंत्र है, पहले हम संस्कृत में समझते हैं, फिर उसके हिंदी अर्थ जानेंगे। आवाहनम न जानामि न जानामि तवार्चनम पूजां चैव च जानामि क्षम्यतां परमेश्वर। मंत्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं सुरेश्वर यत् पूजितं मया देव परिपूर्ण तदस्तु मे। तो इस मंत्र का अर्थ है कि हे प्रभु, न मैं आपको बुलाना जानता हूँ, न विदा करना जानता हूँ, पूजा करना भी नहीं जानता, कृपा करके मुझे क्षमा करें। मुझे न मंत्र याद है ना ही क्रिया, मैं भक्ति करना भी नहीं जानता, तथा संभव पूजा कर रहा हूँ, यथा आप मेरी भक्ति स्वीकार करें। कृपया मेरी भूलों को क्षमा कर पूजा को पूर्णता प्रदान करें। इसका मतलब ये होता है कि भगवान हर जगह हैं, उन्हें ना आमंत्रित करना होता है ना विदा करना होता है। बस जरूरी ये है कि पूजा पूरी तरह से शास्त्रों में बताए गए नियमों के अनुसार ही हो। मंत्र और क्रिया दोनों में चूक हो सकती है, लेकिन इसके बाद भी मैं भक्त हूँ, मैं पूजा करना चाहता हूँ, मुझे मुझसे कोई चूक हो सकती है, लेकिन भगवान मुझे क्षमा करें, मेरा अहंकार दूर करें, क्योंकि मैं आपकी शरण में हूँ, मैं आपकी शरण में हूँ। तो इस मंत्र का ये अर्थ हुआ कि प्रभु अगर कोई भूल चूक हो जाए तो हमें माफ़ करें, हमारी पूजा आप स्वीकार करें। फिलहाल विदा लेंगे। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।